हरे कृष्णा, राधे राधे। भक्तों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे kishori kripa channel में। तो आज मैं आपको बहुत ही ज़रूरी एक जानकारी देने वाली हूँ। तो मैं जा रही थी संध्या को दिए जलाने, लेकिन मुझे याद आया कि कल है 18 नवंबर और कल है laabh panchmi. तो कहते हैं जिस किसी ने भी दिवाली पर अगर अच्छे से पूजा ना कर पाए हों किसी भी कारण से, लक्ष्मी गणेश जी की, भगवान विष्णु जी की, तो कल आपको laabh panchmi के दिन लक्ष्मी गणेश जी की पूजा, भगवान विष्णु जी की पूजा ज़रूर से करनी चाहिए। कल के दिन आप जो भी कार्य करेंगे उसमें आपको लाभ अवश्य मिलेगा। तो फ्रेंड्स, कार्तिक का महीना चल रहा है, दिन है कल शनिवार का, ठीक है। तो शनिवार के दिन आपको पीपल पेड़ की पूजा ज़रूर करनी है और हो सके तो पीपल का कम से कम एक पत्ता आप अपने घर में लेकर ज़रूर आएँ। वैसे तो आप सात पत्ते अगर लाएंगे तो वो बहुत अच्छा होगा। सात पत्ते लाएं, गंगा जल से शुद्ध करें उनको और उन पर आपको श्रीम लिखना है, ठीक है। रोली कुमकुम से, हल्दी चंदन से, जो भी आपके पास हो उससे आप श्रीम लिखें, उनकी पूजा करेंगे उन पत्तों की और उनको आप अपने धन रखने के स्थान पर रखेंगे, ठीक है। इसके अलावा फ्रेंड्स, आपने जो भी तिजोरी में धन पोटली बना के रखी थी उस पर आप इत्र ज़रूर लगाएं और धूप दीप ज़रूर दिखाएंगे, ठीक है। लेकिन आपको ध्यान ये रखना है कि उस पोटली को जगह से आपको हिलाना नहीं है, ठीक है। वो एज it is वैसे ही रखी रहेगी, केवल आपको उसका पूजन करना है, दूर से उसे धूप दीप दिखाएं और उस पर इत्र छिड़क दें, ठीक है। इतना काम आप करेंगे। और कल के दिन अगर आप सोना चांदी कोई भी चीज़ अगर आप ख़रीदते हैं तो वो बहुत शुभ होता है। और अगर ना खरीद सकें तो जो भी आपके पास पहले से है ना, जो चीज़ें, वो सोने की, चांदी की, हीरे की जो भी चीज़ें हैं, या फिर तांबे या पीतल के बर्तन हैं आपके घर में, पूजा के लोटे हैं या जो भी है, उसका आपको कल के दिन पूजन ज़रूर करना चाहिए। माता लक्ष्मी को सफ़ेद मिठाई का या फिर खीर का भोग आपको ज़रूर लगाना है, ठीक है। इसके अलावा अगर आप कल ब्राह्मण को बुला करके कोई पूजा कराना चाहते हैं वो आप घर में करा सकते हैं, बहुत ही अच्छा दिन है, ठीक है। और संध्या के समय में जितना ज़्यादा हो सके आपको दीप जलाने चाहिए। कल शनिवार का दिन है तो कल शनि देवता को शमी पत्र भी चढ़ाने चाहिए। इसके अलावा आपको कल भोले बाबा की पूजा भी करनी है। पीपल पे दीप आपको ज़रूर जलाने हैं। आप चाहें आप पाँच, सात, ग्यारह दीप आप वहाँ पर दान कर सकते हैं, ठीक है। घर के मंदिर में, अपने रसोई घर में, तुलसी जी के पास, घर की दहलीज पर आकाश दीप, ये दीप आपको ज़रूर से जलाने हैं, ठीक है। और लक्ष्मी पूजन आप ज़रूर करें कल के दिन। तो फ्रेंड्स, कल laabh panchmi है तो कल के दिन का आप लाभ उठाएं, सात्विक भोजन करें, ठीक है। तो उम्मीद करती हूँ आज की दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि और भी लोग इस वीडियो से लाभ उठा सकें। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। राधे राधे।